अस्सलाम वालेकुम। sabas best classes में आज मैं इंशाल्लाह आपको पाँच किलो Hyderabadi Chicken Dum Biryani घर पर आसानी से करेक्ट मेजरमेंट्स के साथ बनाना बताऊंगी। इस तरीके से अगर आप बिरयानी बनाएंगे तो बिरयानी के चावल कच्चे पक्के नहीं रहेंगे और साथ ही बिरयानी इंशाल्लाह परफेक्ट बनेगी। देखिए यहाँ पर सात किलो चिकन हमने लिया है, इसे आप धो लीजिए। धोने के बाद उसमें पानी रहने दीजिए और साथ ही इसमें डाल दीजिए आधा Litre Vinegar. Vinegar डालकर इसे इसमें पाँच मिनट इसी तरह से रहने दीजिए Vinegar के साथ। फिर इसे धो लीजिए और धोकर इसका पानी सारा निकाल लीजिए, ठीक है। देखिए हम पाँच किलो चावल के लिए सात किलो चिकन ले रहे हैं। कभी भी चिकन बिरयानी बनाते वक्त याद रखिए कि चिकन थोड़ा सा चावल से ज़्यादा ही होना चाहिए। ये देखिए यहाँ पर पाँच किलो बासमती चावल है और इन चावलों को हम धो लेंगे। धोने के बाद आप इसे भीगने के लिए रख दीजिए कम से कम दो घंटे। इस तरह चावल लंबे लंबे बनेंगे। अब हम प्याज फ्राई कर रहे हैं। देखिए प्याज को मैंने ठंडे तेल में ही डालकर फ्राई किया है। प्याज तलने का तरीक़ा मैंने अपने कई कई वीडियोस में बताया है, आप उसे देख सकते हैं। वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा इसीलिए मैं शॉर्ट में बता रही हूँ। जब प्याज इस, इस कलर की हो जाएगी तब आप इसे निकाल कर प्लेट में डाल दीजिए खुला खुला करके, ठीक है। अब देखिए ये जो चिकन है हमने धोकर रख लिया, पानी अच्छी तरह से निकाल लिया था। फिर उसके बाद आप इसमें बारह टेबलस्पून फ्रेश पिसा हुआ अदरक लहसुन पेस्ट डालिए। कभी भी बिरयानी में ताज़ा पिसा हुआ अदरक लहसुन पेस्ट डालेंगे तो बिरयानी का टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। फिर उसके बाद आप इसमें पाँच टेबलस्पून नमक डाल दीजिए। यहाँ मैं आपको करेक्ट क्वांटिटीज़ बता रही हूँ। अब उसके बाद आप इसमें दो tablespoon Kashmiri red chilli powder डाल दीजिए और एक से डेढ़ टेबलस्पून नॉर्मल लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए और उसके बाद बारह नींबू का रस डाल दीजिए। सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और इसमें दो टीस्पून हल्दी पाउडर डाल दीजिए। देखिए यहाँ हम हरी मिर्च का पेस्ट डाल रहे हैं। ये सिंपली हरी मिर्च पीसी हुई है। यहाँ हम पंद्रह टेबलस्पून हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। पंद्रह टेबलस्पून हरी मिर्च का पेस्ट इसमें ऐड कीजिए। हम इसमें चीर कर ही हरी मिर्च नहीं डालेंगे, बल्कि हम इसमें हरी मिर्च को पीस कर डालेंगे। और फिर उसके बाद दस टेबलस्पून Shahzeera डाल दीजिए। ठीक ठीक है, दस टेबलस्पून हमने Shahzeera ऐड करना है। दो टेबलस्पून हमने लौंग डालने हैं। ये ये क्वांटिटीज़ काफ़ी करेक्ट हैं, आप इसे इस तरह से बना सकती हैं आराम से घर पर। और चार टेबलस्पून हरी इलायची का पाउडर डालिए, यानी पिसी हुई हरी इलायची डालिए। फ्रेश अगर पिसी हुई रहेगी तो ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। सात टेबलस्पून दालचीनी डालिए। दालचीनी के छोटे छोटे टुकड़े कीजिए और सात से आठ टेबलस्पून इसमें ऐड कीजिए और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए।
और उसके बाद two and half litre means ढाई लीटर दही डालिए। ये बिल्कुल गाढ़ा सा दही है जो हमने इसमें ऐड किया है। देखिए, दही जमाने का तरीक़ा भी मैंने अपने चैनल पर दिया है। अब उसके बाद हमने इसमें तली हुई प्याज डालनी है। तो मैंने क्या किया, इसमें दो कप तली हुई प्याज डाल दी और 200 ग्राम खोआ डाल दिया। देखिए 200 ग्राम खोआ हमने इसमें ऐड किया और फिर तली हुई प्याज का तेल हम इसमें ऐड करेंगे। यहाँ हम करीब एक डेढ़ पाव यानी चार सौ, साढ़े तीन सौ से चार सौ ग्राम तेल हमने इसमें डाला। सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, बहुत अच्छी तरह से सारी चीज़ें मिक्स कीजिए। अब देखिए यहाँ हमारे पास बची तली हुई प्याज का तेल है, चावल है भीगे हुए और अखनी है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमारे पास बिल्कुल तैयार है जो बिरयानी बनाने के लिए चाहिए, ठीक है। मैंने अभी इसमें हरा मसाला नहीं डाला है, हरा मसाला मैं लास्ट में डालूंगी, आप चाहें तो अभी भी डाल सकते हैं। देखिए अब हम क्या करेंगे, एक पैन में तेल, थोड़ा सा तेल डालेंगे। यहाँ मैं करीब आधा लीटर के आसपास तेल डाल रही हूँ। फिर उसके बाद आप इसमें डाल दीजिए ये अखनी और अब इसे तेज़ आंच पर पकाइए। बहुत तेज़ आंच पर पकाना है। अगर आप लो फ्लेम पर पकाएंगे तो चिकन बिल्कुल गल जाएगा। बस हमने इसे तेज़ आंच पर एक 10 से 15 मिनट के लिए पकाना है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं पकाना है। बस 10 से 15 मिनट हम तेज़ आंच पर पकाएंगे। देखिए चिकन इस तरह गल जाएगा, थोड़ा सा गलना चाहिए, बहुत ज़्यादा गलना नहीं चाहिए। तब हम इसे निकाल लेंगे आग पर से। अब देखिए एक दूसरे बर्तन में हमने पानी गर्म करने रखा, उसमें बीस से पच्चीस हरी इलायची खोल कर डाल दीजिए और साथ ही इसमें 10 से 12 टेबलस्पून नमक डालिए, या फिर नमक आप टेस्ट कीजिए कि आपको नमकीन पानी जितना लग रहा है उस हिसाब से आप इसमें नमक डालिए। मैंने यहाँ 10 टेबलस्पून नमक डाला और जब पानी उबलने लगेगा तब आप इसमें ये भिगोए हुए 5 किलो बासमती चावल ऐड कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये ट्रिक है कि हमने ये, ये जो कोतमीर और पुदीना है यहाँ मैं लास्ट में डाल रही हूँ ताकि इसमें फ्रेश स्मेल आए, ठीक है। यानी को, कोतमीर पुदीने की जो आ, स्मेल है एकदम ताज़ा स्मेल आए, इसीलिए मैंने इसे चूल्हे से उतारने के बाद डालना है लास्ट में, ठीक है। मैंने इसमें लास्ट में डाला है, ठीक है। ये अभी बन गया है। अब हमारे चावल देखिए, इसकी भी एक ट्रिक है कि हमने क्या करना है, चावल को 90% पका देना है। क्योंकि होता क्या है बिरयानी में अक्सर कि चावल कच्चे पके, ज़्यादा क्वांटिटीज़ में जब लेडीज़ घर पर पकाती हैं तो बहुत बार ये डर होता है कि पाँच किलो पका रहे हैं तो वो चावल नीचे के कच्चे, साइड के कच्चे पक्के, या फिर नीचे बैठ जाने का डर होता है, चावल बैठने का डर होता है, तो वो ना करें।
चावल को 90 परसेंट पकाकर आप छान लीजिए। फिर उसके बाद जिस बर्तन में बिरयानी बनानी है उसमें पहले थोड़ा सा तेल डालिए, फिर उसके बाद आप ये अखनी डाल दीजिए। घबराइए नहीं, अखनी में जो पानी लग रहा है यानी दही का पानी है, उसी में ये 90 परसेंट जो पके थे चावल उसकी भाप बनकर बन जाएगी। फिर ऊपर चावल डालिए और थोड़ा सा घी डालिए। घी मैंने करीब पाव किलो जितना घी डाला। फिर उसके बाद ज़ाफ़रानी रंग या ज़ाफ़रानी कलर डाल दीजिए और कलर डालकर आप उस पर थोड़ा सा केवड़ा एसेंस डाल दीजिए या बिरयानी एसेंस डालिए और उसके बाद तली हुई प्याज डाल दीजिए और तली हुई प्याज डालकर ढक्कन ढाँक दीजिए और फिर आटे से इस तरह गूंदे हुए, गूंदा हुआ आटा लगाइए। ढक्कन ढाँक कर हाई फ्लेम पर हमने 10 मिनट पकाना है और फिर 35 मिनट हमने लो फ्लेम पर पकाना है। फिर उसके बाद ढक्कन खोलिए, बेहतरीन खुशबूदार बिरयानी तैयार है। देखिए यहाँ मैं खोल कर बता रही हूँ, बिल्कुल नीचे तक खिले खिले चावल है। इसमें कच्चा पक्का पकने का टेंशन ही नहीं है क्योंकि हमने चावल को 90 परसेंट पका लिया है कि अगर चावल को हम खुला भी रखते तो वो दम हो जाता, लेकिन बिरयानी की जो अखनी का जो था उसमें ये चावल पक गए हैं और ये बहुत ही फ्लेवरफुल और बहुत ही ज़बरदस्त और परफेक्ट बनी है। और इस बिरयानी को टोटल तेल तेल लगा है डेढ़ किलो। तो आप इस हिसाब से बनाएं, बिरयानी बहुत ज़बरदस्त बनती है। I hope कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सिर्फ एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। इंशाल्लाह फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.